Hello everyone, this is Pawan Sharma. I welcome you all to my channel. Friend, कुछ टाइम पहले मैंने आपसे कहा था कि अब हमें थोड़ा-थोड़ा करके Gold में भी इन्वेस्ट कर देना चाहिए। क्यों करना चाहिए ये हम डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में। और Gold में इन्वेस्टमेंट बाकी फॉर्म ऑफ ऑप्शंस होते हैं उनसे बेटर कैसे है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। छोटी सी बात कि हमारे पास इन्वेस्टमेंट के तरीके कितने हैं। पहली जो सबसे टॉप होती है वो होती है प्रॉपर्टी। दूसरा हमारा होता है जिसको आप कहते हैं Gold. तीसरा हमारा होता है जिसको आप कहते हैं स्टॉक मार्केट। इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है जहां पे आपके पैसा एप्रिशिएट करे। कार इन्वेस्टमेंट नहीं होती, जब आप शोरूम से लेके आते हैं उसी टाइम उसकी डेप्रिसिएशन शुरू हो जाती है। लेकिन ये कुछ फॉर्म्स हैं जहां पे आपके मनी की वैल्यू एप्रिशिएट करती है, इसीलिए इनको इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। हम प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट क्यों करते हैं, शुरुआत करते हैं यहां से। हम प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट इसलिए करते हैं, पहली बात एक सिक्योरिटी होती है, दूसरी बात मनी की वैल्यू अप्रिशिएट करती है, तीसरी बात हम चाहते हैं कि जो हमारी आने वाली जनरेशन है, हमारे किड्स एंड ऑल, उनके लिए भी एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करें। उनको कभी ये ना लगे कि अगर वो लाइफ में कहीं फेल होते हैं तो they should not be left out on road. उनके पास एक छत हो और वो उससे हमेशा सिक्योरिटी फील करें। मैं भी ऐसा ही करता हूं, मैं आप लोगों से अलग बिल्कुल नहीं हूं। लेकिन उसमें एक छोटा सा ड्रॉबैक है। वो ड्रॉबैक क्या है? चलिए, हमारे पास एक होम है जिसमें हम रहते हैं और एक हाउस है जो हमने सिर्फ इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए लिया हुआ है। कभी-कभी क्या होता है कि हमें पैसे की जरूरत पड़ जाती है और वो जरूरत इस हद तक पड़ जाती है कि हमें ये सोचना पड़ता है कि हम इस हाउस को निकालें या ना निकालें, और कभी-कभी हमें निकालना भी पड़ता है। Maybe of certain reasons, we I don't want to discuss about the reasons, everybody knows about what I am talking about. तो उस टाइम पे जब हमें इसको सेल आउट करना होता है, पहली बात जब भी आप हरी में कुछ निकालते हैं तो उसकी प्रॉपर वैल्यू नहीं मिलती। दूसरी बात, जरूरी नहीं कि जो आप निकालना चाहते हैं वो हाथों हाथ निकल जाए। You might have to wait for few months, you might even have to wait for months or year also. कभी-कभी प्रॉपर्टी फंस जाती है और नहीं निकलती है। इसीलिए इसमें हम ये सोच के इन्वेस्ट नहीं करें कि अगर किसी दिन हमें जरूरत इमीडिएटली पड़ सके, पड़ेगी पैसे की तो वो हमारे हाथ में नहीं आएगा। दूसरी बात करते हैं अब यहां से स्टॉक के बारे में।
स्टॉक मार्केट सबसे फास्ट वे है मनी को ग्रो करने का और सबसे फास्ट वे है मनी को डिप्लीट करने का भी। अगर मार्केट आपके फेवर में है तो आप रातों रात अपने पैसे को डबल ट्रिपल फोर टाइम कर सकते हैं, लेकिन अगर मार्केट आपके अगेंस्ट में चली गई तो उसी के फॉर्म में हमें गिरावट भी देखने को मिलेगी अपने प्रॉफिट्स में, अपने कैपिटल के अंदर। इसीलिए कभी भी अगर आपके पास हंड्रेड रुपीज होते हैं तो आप सिर्फ 25 यहां इन्वेस्ट करें। और उसके बाद हम बात करते हैं Gold के बारे में। मैं चाहूंगा आप अपने इस इन्वेस्टमेंट को 25 यहां रखें। इनफैक्ट अगर आप चाहें तो थोड़ा थोड़ा परसेंटेज आप बढ़ा सकते हैं, लेकिन कभी भी पूरा का पूरा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए एक सिंगल प्लेस में। प्रॉपर्टी के बारे में हम क्यों नहीं सोच सकते? क्योंकि प्रॉपर्टी के लिए आपको बड़ा अमाउंट अपने हाथ में होना चाहिए, तभी आप जाके उसको बुक कर सकते हैं। और उसके बाद आपको रेगुलर जो पेमेंट करना पड़ता है वो कभी-कभी भारी पड़ जाता है। इसीलिए आपके पास एक रिक्वायर्ड अमाउंट होना चाहिए जिसके लिए आप प्रॉपर्टी को अप्रोच कर सकते हैं। लेकिन अगर Gold आपके पास है, फिजिकल Gold, तो अगर जैसे आज हम बात कर रहे हैं थर्टीन फेब को ट्वेल्व ओ क्लॉक, अगर आपको दो बजे पैसा चाहिए, अगर आपके हाथ में फिजिकल Gold है तो आप जाके उसको दे सकते हैं और अपना पैसा उठा के कोई भी जो आपका पर्पस था उसको सेल ऑफ करने का वो आप रख सकते हैं। इक्विटी में हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ता है because equity is at least आपको 24 टू 40 आवर्स प्रोवाइड करने पड़ते हैं ताकि पैसा आपके पास आ जाए। तो हम ये मान लेते हैं कि अगर हम एक ऐसा सिस्टम सोचें जहां पे 24 टू 48 आवर्स में हमारे पास पैसा आ जाए और सिक्योर मनी, तो definitely it's a good form of investment और आप धीरे धीरे अपना पैसा भी एक्यूमुलेट कर सकते हैं। उसके लिए हमें Gold और स्पेसिफिकली मैं कहूंगा Digital Gold, जिसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले Digital Gold होता क्या है? आजकल क्या हुआ है कि आपको फिजिकल Gold का रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप चाहें तो गवर्नमेंट से Gold खरीद सकते हैं बिना डिलीवरी लिए। आज जो प्राइस पे Gold आप खरीदेंगे उतना अमाउंट आपका रिजर्व कर दिया जाएगा, उतने का Gold आपका रख लिया जाएगा बाय द गवर्नमेंट और बाय द रिस्पेक्टिव पार्टी जिससे भी आप डील कर रहे हैं। जब भी आपको आपका पैसा चाहिए तो उस टाइम पे या तो आप उसको सेल ऑफ कर दीजिए या फिर आप चाहें तो उसको फिजिकली अपने डिलीवर भी करवा सकते हैं ताकि आप उसको अपने घर पे रख सकें। उसको कहा जाता है Digital Gold. कैसे हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए देखते हैं, उसके क्या बेनिफिट है वो भी देखते हैं। तो आप क्या करेंगे, इन्वेस्ट डॉट अपस्टॉक पे क्लिक करेंगे, क्योंकि जो मैं यूज करता हूं अपने इन्वेस्टमेंट वगैरह के लिए वो अपस्टॉक यूज करता हूं, तो उसमें Digital Gold नीचे लिखा आ रहा है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। वहां पे आने के बाद में when you click on this one you will get this page here. आप इस पेज पर अगर देखेंगे इस पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पे आप बाय नाउ क्लिक कर सकते हैं कि आप आज भी बाय कर सकते हैं ऑन सैटरडे संडे। और सबसे इंटरेस्टिंग बात है अगर आज आपके पास सौ रुपए हैं तो आज आप सौ रुपए का Gold खरीद सकते हैं। आपको मार्केट में जाके ज्वेलर्स के पास में 500, 700 का कोई Gold नहीं देगा। लेकिन अगर आप थोड़ा थोड़ा करके पैसा जमा करेंगे, यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड रुपीज का, ten thousand rupees, twenty thousand rupees, depending upon your pocket and depending upon your investment strategy, आप यहां से उतने अमाउंट का Gold बाय कर सकते हैं। ये क्या करता है, जो भी आप Gold बाय करेंगे वही Gold आपको रिजर्व कर दिया जाएगा आपके लिए, और इसको आप कभी भी सेल कर सकते हैं। और जब आप सेल करेंगे तो आपका टी प्लस टू डे में आपका पैसा भी आपके अकाउंट के अंदर आ जाएगा, which is very secure. Plus ये जो स्टोर होता है, ये जैसे आप Gold ईटीएफ बाय करते हैं या फिर आप Digital Gold बाय करते हैं, तो वो आप नहीं स्टोर करते, ना ही आप स्टॉक स्टोर करेंगे। जो रिस्पेक्टिव एजेंसीज होती हैं स्ट्रॉन्ग वॉल्ट्स में उसको स्टोर करते हैं, जो गवर्नमेंट एडेड होते हैं, डेफिनेटली उसके लिए आप इनको यूज कर सकते हैं। सेल जब भी आप चाहें कर सकते हैं और आपके जब चाहें आप डिलीवरी भी कर सकते हैं। तो अगर आपके पास UPSTOX का अकाउंट है तो आप आज भी शुरुआत कर सकते हैं उसके। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऊपर वापस आते हैं, क्लिक करते हैं बाय now पे। यहां पे आप अपना जो भी आपका UPSTOX का अकाउंट है उसको टाइप इन करेंगे, करते हैं, ऊपर मेरा नाम आ जाएगा, आप देखिएगा ये आप नाम आ गया है। यहां पे अब मैं अपना इन्वेस्टमेंट कर सकता हूं। तो अगर आपके पास UPSTOX का अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के नीचे UPSTOX का लिंक अवेलेबल है, आप जाके वहां से भी ओपन कर सकते हैं। और भी बहुत सारे बेनिफिट आपको मिल जाएंगे apart from this digital gold and all. और यहां पे आप अपना अमाउंट टाइप करेंगे। अभी जो है करंट प्राइस है वो है 4994.78 ग्राम। ये पांच मिनट के लिए ये प्राइस वैलिड रहेगा। इसके बाद अकॉर्डिंगली प्राइस आपका चेंज होता है, कम ज्यादा, जैसे मार्केट फ्लक्चुएट करती है उसी। तो अभी आप यहां पे मान लीजिए आपने टेन थाउजेंड का Gold चाहिए, ठीक है, तो आपका टू ग्राम उसमें अलोकेट हो जाएगा। आपने बाय now पे क्लिक किया, अब ये आपका जो जीएसटी लगेगा थ्री परसेंट लगेगा। उसके बाद आप टेन थाउजेंड का आप, आप Gold बाय कर रहे हैं, आप यहां क्लिक करेंगे कंटिन्यू टू मेक पेमेंट, और ये आपके पास में ऑप्शंस आ जाएंगे जिनके थ्रू आप अपने बाय कर सकते हैं, यूपीआई, नेट बैंकिंग और वॉलेट। तो मैं अभी आपका वीडियो यहां पे पॉज कर दूंगा और मैं अपने किसी भी एक फॉर्म पे जाके बाय करने के आपको दिखाता हूं। चलिए वीडियो में वापस आते हैं। मैंने टेन थाउजेंड का Gold अभी बाय किया है, सैटरडे को हम बाय कर रहे हैं, विच मींस ट्वेंटी फोर बाय सेवन। यहाँ पे you have successfully invested in digital gold. अगर मैं अपना पोर्टफोलियो देखूंगा तो ये मेरा पोर्टफोलियो है which is ten thousand invested amount.
यहां पे अगर आप चाहते हैं कि डिलीवरी शुरू हो जाए तो थोड़े टाइम बाद आपका डिलीवरी भी आपको शुरुआत हो जाएगी। आपका फिजिकल Gold आपके डोर स्टेप पे जो भी आपका एड्रेस है उस पे डिलीवर कर दिया जाएगा, जो अभी इंडियन गवर्नमेंट ने कहा है it will start very soon. एक छोटा सा क्लॉज है, उसको ध्यान रखिएगा। आज हमने सैटरडे को Gold को बाय किया है वर्थ टेन थाउजेंड रुपीज। अब हमें इसको एग्जिट करना है, मतलब इसको सेल करना है, तो सेल आप कर पाएंगे five days after its purchase, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday and Wednesday. तो वेडनेसडे को आप इसको सेल कर सकते हैं, उससे पहले नहीं कर पाएंगे। जब आप इसको वेडनेसडे को सेल करेंगे तो T plus two, Wednesday and Thursday आपके अकाउंट में पैसा फ्राइडे को या थर्सडे को क्रेडिट हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और थोड़े टाइम में डिलीवरी भी शुरू हो जाएगी कि आपने जितना भी अमाउंट डिलीवर किया हुआ है, जितना भी अमाउंट आपने परचेज किया हुआ है, वो आपके डोर स्टेप पे भी डिलीवर हो जाएगा। एक छोटी सी एडवाइस है, वो ये है कि कोशिश करें आप यूपीआई के थ्रू इसको बाय करने की। उसका रीजन है बैंक थोड़ा सा ज्यादा फीस चार्ज कर रहे हैं। तो गाइज ये है all about investment in gold. और मैंने आपको ये बात बता भी दी है कि Gold में इन्वेस्ट जब आप करते हैं उसके फायदे बहुत ज्यादा हैं। जब मार्केट फॉल करती है तो Gold की वैल्यू बढ़ती है और Gold की वैल्यू एक और बढ़ने के बाद में बहुत ज्यादा नीचे नहीं आती है। आपको याद हो एट थाउजेंड के बाद Gold बढ़ा था, ट्वेंटी तक गया था, नीचे एटीन, सिक्सटीन तक आया था, फिर दोबारा गया थर्टी थाउजेंड पे गया, फिर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सेवन तक ही रहा, उसके बाद फोर्टी थाउजेंड गया, अब फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर है। तो आपको क्या लगता है फोर्टी थाउजेंड वापस आएगा? आई डोंट थिंक सो. वो फिफ्टी, फोर्टी एट के अराउंड ही ट्रेवल करेगा। इसीलिए हम ये कह सकते हैं आराम से कि Gold इससे नीचे नहीं आएगा एज ऑफ नाउ, और वो राइज ही करेगा। और ये सबसे Secure Investment है, जब आपको इससे एग्जिट करना हो तब आप उससे एग्जिट कर पाएंगे। तो जैसा मैंने कहा था कि मैं जो यूज करता हूं अपने इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए वो यूज करता हूं UPSTOX। तो अगर आपको अकाउंट ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, आप वहां जाके करा सकते हैं।